नमस्ते दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बात करेंगे एक बहुत इंपोर्टेंट टॉपिक के बारे में आई फ्लू को रोकने के उपाए आप सभी ने सुना होगा कि आई फ्लू इंफ्लेंजा बोलते हैं जिसे एक कॉंटिजिस वायरिल इंफेक्शन है जो आम तोर पर सर्दी जुखाम की रूप में हमें परिशान करती है लेकिन इससे बचने और रोकने का भी पॉसिबिलिटी है अगर हम कुछ सिंपल टेप्स और प्रिकॉशन्स फॉलो करें तो हम इससे रोक सकते हैं जैसे कि पहले है हाथ दोने का महत सबसे पहले हमेशा अपने हाथों को सावन से दोए आई फ्लू वाइरस हाथों की संपक से भी पहल सकता है इसलिए हाथों को स्वक्ष रखना बहुत इंपोर्टन दूसरा है मास्क का उप्योग जब भी आप बाहर जाएं खासकर भीड़ भाड़ वाली जगों पर तो मास्क पहनना ना बूलें यह आपको वाइरस के संपक से बचाएगा और आप भी आने लोगों की संक्रमित नहीं करेंगे तीसरा है अच्छे खाने पीने के आदत हैं अपने खानी पिने का ध्यान रखें ताजा फल सबजियां प्रोटीन यूग तहार लें और हमेशा पानी पीते रहें इससे आपके इम्यून सिस्टम मजबूत होगा और वाइरस से लड़ने की छमता बढ़ेगी चौता है हातों से अपने चेहरे को चूने से बचें आप जितने भी हातों से बाकी वस्तों चूते हैं उतने ही बार आप अपने चेहरे को चूना भी कम करें यह भी आई-फ्लू संक्रमान के खत्रे को कम करने मदद करता है पांचवा है वैक्सिनेशन आजकर वैक्सिनेशन के माध्यम से आई-फ्लू से बचाव के लिए वैक्सिन उपलब्द है इसलिए अपने नजदी की किसी डॉक्टर के पास जाकर इसकी सलाल है और वैक्सिन लगवाने की कोशिस करें चटवा है विस्राम और सोने का समय अपने सरीर को पूरी नीन और आराम के आवे सकता होती है नीन पूरी करने से आपका इम्म्यून सिस्टम सक्री होता है और वाइरस से लड़ने की शमता बढ़ती है सात्वा है फिजीकल एक्टिविटी नियमित रूप से व्यायाम करना भी आपके स्वास्त के लिए बहुत फायदेमंद होता है व्यायाम से सरीर की रक्षा प्रणाली मजबूत होती है और वाइरस से लड़ने की शमता बढ़ती है तो ये थे कुछ आसान उपाय जिनसे आप आईफली से बच सकते हैं अपने और अपने परिवार के स्वास्त के लिए आप इन उप्यायों के अपनानी का प्रयास करें और स्वस्त रहें अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो लाइक करें शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना बूल धन्यवाद साब्दान रहें स्वस्त रहें स्वस्त रहें 境् entsprechend aller तो आपको ये लो हमारे करें स्वस्त रहें झाल झाल